आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग फ़ोन में डेटा सेटिंग्स की, यानी कि डेटा यूज़ करने के लिए आपको अपने सैमसंग के फ़ोन में क्या-क्या सेटिंग्स करनी है, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए, फिर आपको जाना है कनेक्शंस वाले ऑप्शन में, यानी कि कनेक्शंस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे आइए, आपको मिलेगा यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन, तो मोबाइल नेटवर्क पर आप क्लिक करिए और यहाँ पर आपको मिलेगा डेटा रोमिंग का ऑप्शन, इसे आप ऑन कर दीजिए। वोल्टी कॉल्स को ऑन कर दीजिए। यहाँ पर आपको मिलेगा network mode SIM one, network mode SIM two. जिस सिम का आप नेट यूज़ करेंगे उस सिम पर क्लिक करके यहाँ पर फोर जी यानी कि एल टी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करिए। उसके बाद आपको मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन। अगर आपका यहाँ पर ए पी एन डिलीट है तो तीन डॉट पर क्लिक करके रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर लीजिए, रीसेट कर लीजिए। यहाँ पर आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो इसके बाद ये वापस आ जाएगा, इसे आप सेलेक्ट कर लीजिए। रीसेट करने के बाद सेम आपको सिम टू पर क्लिक करके इस प्रोसेस को कर लेना है। फिर आप बैक आइए, आपको नीचे मिलेगा सिम कार्ड मैनेजर, इस पर आप क्लिक करिए। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल डेटा के नाम से। मोबाइल डेटा पर क्लिक करके जिस सिम का आप नेट यूज़ करेंगे, जैसे कि सिम वन या फिर सिम टू, तो जिस सिम का आप नेट यूज़ करेंगे उस पर क्लिक करिए और वो सिम यहाँ पर आपके डिफ़ॉल्ट डेटा कार्ड के लिए सेट हो जाएगी। यानी कि जब आप अपने फ़ोन में नेट ऑन करेंगे तो सिम टू से आपका डिफ़ॉल्ट नेट यहाँ पर यूज़ होने लग जाएगा। तो यहाँ पर आप इस टाइप से अपने फ़ोन में डेटा सेटिंग्स कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।